हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप लोगों के अपने YouTube channel Siksha Hub में। तो स्टूडेंट्स, कल के क्लासेस में आप लोगों ने महाद्वीप के बारे में पढ़ा और आपको महाद्वीप से रिलेटेड सारी बातें मालूम है कि हमारे इस वर्ल्ड यानी कि इस पृथ्वी पे कितने महाद्वीप हैं। और तो आपको मालूम है कि सेवन महाद्वीप हमारे इस पृथ्वी पे हैं, जिसमें से आपने दो महाद्वीप को पढ़ लिया है, जिसमें से वह कौन-कौन से हैं आपको हम बता दें कि आप पढ़ चुके हैं एशिया के, एशिया महाद्वीप के बारे में और यूरोप महाद्वीप के बारे में। और टोटल हमारे कितने महाद्वीप हैं? टोटल हमारे सेवन है, जिसमें से आप दो पढ़ चुके हैं, बच्चा फाइव। तो उसमें से हमारा साउथ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका है, उसके बाद अफ्रीका है, वहाँ इस पे ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका है। आज के क्लासेस में इस पांचों महाद्वीप को देख करके इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर देंगे। यानी कि इसमें जो इस यह चैप्टर है, इसमें से अगर कहीं से भी आपके एग्ज़ाम में प्रश्न बनेगा तो आप आसानी से कर ले जाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत की सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप हमारे रेगुलर लेक्चर को देखते हैं और नोट्स बनाते हैं और जो मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में क्वेश्चंस देता हूं उसको रेगुलर बेसिस पे करते हैं तो ठीक है। तो चलिए अपनी क्लासेस को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं। तो हम लोग आज अभी देख रहे हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को, ठीक है। जैसे कि यहाँ आपने देखा है कि ए, ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे है, इसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। और एक बात और यहाँ से हम आपको बता देंगे तो आप समझ पाएंगे। यहाँ पे आप लोगों को मालूम होगा कि हम लोग अपना दिशा निर्धारण कैसे करते हैं। यहाँ हो जाएगा हमारा नॉर्थ, यह हो जाएगा साउथ, और यह हो जाएगा हमारा ईस्ट, और यह हो जाएगा हमारा वेस्ट, ठीक है। आप यहाँ से समझ रहे हैं, तो इतनी मोटी-मोटी बातें आप समझिए। देखिए ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में हम लोग चलते हैं, जानते हैं और इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। यह सबसे छोटा महाद्वीप है, ठीक है, जो दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। कहाँ है? दक्षिण गोलार्ध में, यानी कि साउदर हेमो हेमोस्फीयर में, ठीक है। It is the smallest continent located in the southern hemisphere, ठीक है। न्यूजीलैंड एवं ऑस्ट्रेलिया की खोज ओवेन तस्मान ने किया था। किसने किया था? न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का खोज ओवेन तस्मान ने किया था। किसने? ओवेन तस्मान ने किया था। और इसके साथ ही साथ हम बता दें आपको, यही ऑस्ट्रेलिया है जिससे मकर वृत्त इसके मध्य से होकर गुजरती है। क्या? इसके मध्य से होकर मकर वृत्त यानी कि मकर रेखाएं होकर इसके बीच से होकर गुजरती है। इसे द्वीपीय द्वीपीय महाद्वीप भी कहते हैं। किसको? ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। यह पॉइंट आप नोट कर लेंगे कि ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप है या सबसे छोटा महाद्वीप है जो कि दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। इसके साथ ही साथ आपने, आप लिखेंगे कि इससे होकर, किससे? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर मकर वृत्त इसके बीचों बीच होकर गुजरती है, जो इसे हम लोग ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को एक और नाम से जानते हैं जिसका नाम है द्वीपीय महाद्वीप, ठीक है। और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज ओबेन तस्मन ने किया था, तस्मान ने किया था सन उन्नीस सौ बयालीस से बयालीस एवं उन्नीस सौ चौवालीस में, सॉरी उन्नीस सौ नहीं, सोलह सौ बयालीस और सोलह सौ चौवालीस में किया गया था। यानी कि न्यूजीलैंड की खोज सबसे पहली, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की खोज हुई, ठीक है। यानी कि न्यूजीलैंड की खोज 1642 में और ऑस्ट्रेलिया की खोज 1644 में हुआ था। इतनी बातें आप नोट कर लेंगे क्योंकि आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनने की चांसेस आपकी हो रही है, ठीक है। इसके साथ ही साथ अगर थोड़ा सा और अगर आप जानना चाहते हैं तो एक बात और जान जाइए कि सत्रह सौ अड़सठ में इंग्लैंड से कैप्टन कुक प्रथम बार ऑस्ट्रेलिया गए थे। क्या सत्रह सौ, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रथम बार ऑस्ट्रेलिया जाने वाले व्यक्ति कौन है तो वह है कैप्टन कुक, जो प्रथम बार ऑस्ट्रेलिया गए थे। कहाँ से? इंग्लैंड, इंग्लैंड से गए थे। कब? सत्रह सौ अड़सठ में। सत क्या? सत्रह सौ अड़सठ में गए थे। एवं सत्रह सौ उनासी तक उसने तीन बार ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की। इसे, इसे भी ऑस्ट्रेलिया के खोजकर्ता के रूप में जाना जाता है। देखिए, मुख्य रूप से कहने का यही मतलब है कि न्यूजीलैंड एवं ऑस्ट्रेलिया की खोज का श्रेय ओबेन तस्मान को दिया जाता है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो इंग्लैंड से प्रथम बार हमारे गए थे कैप्टन कुक, ऑस्ट्रेलिया के तीन बार दौरा किए थे। कब? सत्रह सौ अड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनासी तक। तो अगर वह तीन बार दौरा किए थे तो इसका मतलब यही है कि वह ऑस्ट्रेलिया के बारे में कुछ ना कुछ जरूर जान रहे होंगे, इसीलिए उन, उन्होंने तीन बार यात्रा किया और उन्हें कोई कठिनाई का सामना भी नहीं करना पड़ा और कुछ करना भी पड़ा तो अगर ऑस्ट्रेलिया के बारे में वह जान रहे थे तो इसीलिए उनको भी ऑस्ट्रेलिया की खोजकर्ता के रूप में काउंट किया जाता है कि उन्होंने भी ऑस्ट्रेलिया की खोज किया है, ठीक है। तो आप समझ लें, समझ रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आगे बढ़ते हैं। ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, मोटे-मोटे तौर पे जो मैं मोटी बातें बता रहा हूँ, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको आप नोट करते चलेंगे तो शायद मुझे ऐसा उम्मीद है कि जितना मैं पढ़ा रहा हूँ जीके में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इनफ है, ठीक है। अगर इतना आप कर लेते हो ना तो आपके एग्ज़ाम के लेवल के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ठीक है। देखिए इस महाद्वीप में 22 देश हैं। क्या? ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को एबोजीरन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एबोजीरन्स कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? एबोजीरन्स कहते हैं, ठीक है, ठीक है, एबोजीरन्स कहते हैं, ठीक है। और इस महाद्वीप में 22 देश रहते हैं। कौन से महाद्वीप? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में कितने देश हैं? 22 देश हैं। तो यह छोटा सा है। सबसे बड़ा महाद्वीप क्या है? आज हमें कमेंट करके बताएंगे कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा और बता दें हम कि ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टॉरेस जल संधि है। यह थोड़ी सी बातें हैं आपके लिए बता दे रहे हैं, लेकिन आपके लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आपको जल संधि जानना है, लेकिन अपने इंडिया का जानना है। इंडिया से बाहर के लिए आप थोड़ा बहुत करके जान लेंगे, हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप ज़्यादा ध्यान नहीं दें, मैं आपको बता दे रहा हूँ। और तो चलिए आते हैं अपने पॉइंट्स पे, ठीक है। देखिए ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख पर्वत श्रृंखला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। इस पर्वत श्रेणी, इस पर्वत श्रेणी और महाद्वीप का सर्वोत्तम शिखर कोसियुस्को है। क्या है? थोड़ा सा मैं यहाँ से इरेज कर दूँ, मिटा दूँ तो आपको दिखेगा। कोसियुस्को है। तो आपने क्या समझा कि ऑस्ट्रेलिया का प्रमुख जो पर्वत श्रृंखला है वह ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। और यह जो पर्वत है कौन? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, इसकी पर्वत श्रृंखला और महाद्वीप का सर्वोच्च जो शिखर है कोस यू आ, क्या है? कोस यूस्को है। क्या है? कोस यूस्को है, ठीक है। यह पॉइंट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लेंगे, ठीक है। जो मैं पीपीटी में लेकर आता हूं और कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो हम बोलते हैं और आप उस टाइम हम कह देते हैं कि यह इंपॉर्टेंट है, तो आप ज़रूर उसे स्टार पॉइंट दे करके लिख ही लेना, ठीक है। क्या स्टार पॉइंट दे करके लिख ही लेना, क्योंकि आपके फ़ायदे के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ताकि मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे जितने भी मेरे साथ मेरे से पढ़ रहे हैं और तो उनका सिलेक्शन हो, ठीक है। और जो भी बच्चे हैं मेरे से पढ़ें या ना पढ़ें, अगर सीरियस होकर अगर सच में मेहनत कर रहे हैं ना, सच में स्ट्रगल कर रहे हैं, तो उनको सफलता मिले, ठीक है। मेरी यही कामना है भगवान से, ठीक है। कब? जब आप लोगों को ईमानदारी से मेहनत करोगे तब, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्र पर काम करने वाले मजदूरों को जेकारू कहते हैं। क्या कहते हैं? जेकारू कहते हैं। देखो मैं चुन चुन कर ला, लाता हूँ, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होता है ना उसको चुन चुन कर लाता हूँ। यह वन लाइनर है, आपसे पूछ लिया जाएगा कि ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्र पर काम करने वाले मजदूरों को क्या कहा जाता है, तो अगर आप बाबू यह बातें जान रहे होंगे तभी ना आप कह दोगे कि सर उसको जेकारू कहते हैं। अगर नहीं जान रहे होंगे तो आप क्या करोगे, गलत ऑप्शन टिक करके आओगे, नहीं तो उसको छोड़ करके आओगे।
इसके अलावा तो कोई और ऑप्शन आपके पास बचा ही नहीं है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि कुछ सीख ले, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है, इनफ टाइम है, ठीक है, आप कुछ कर सकते हैं। In Australia the labourers working at the sheep rearing centre are called क्या है, जेकारू, ठीक है, लेबोरेस है, ठीक है, लेबोरेस, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। यूरेनियम के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया का विश्व में, यहाँ पे लिखा है कितना स्थान है, सॉरी हम आपको बता दें, देखो बाबू यहाँ पे कितना नहीं होगा, यहाँ पे तीसरा स्थान है। क्या है, तीसरा स्थान है ऑस्ट्रेलिया का विश्व में जस्ता का, किसका, सॉरी यूरेनियम उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया का विश्व में तीसरा स्थान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको नोट कर लेना, इस लाइन को नोट जरूर करना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया विश्व में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला देश है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया जो है सर्वाधिक, सबसे अधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला देश है, ठीक है। क्या बॉक्साइट, आप समझ रहे हो बॉक्साइट क्या है और यूरेनियम क्या है, इतना मुझे उम्मीद है कि आप समझ रहे हैं और मुझे ऐसा उम्मीद है कि आप मेरे बताए हुए बातों को अच्छे तरीके से समझ रहे हो और नोट भी कर रहे होंगे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया जो है ना विश्व प्रसिद्ध मैरिनो ऊन का प्रमुख उत्पादक देश है, ठीक है, ये भी नोट कर लो। क्या है, ऑस्ट्रेलिया है जो है वह मैरिनो ऊन का विश्व प्रसिद्ध प्रमुख उत्पादन देश है, ठीक है। यह विश्व में सर्वाधिक ऊन निर्यात दे, निर्यातक देश भी है। दूसरा स्थान पर ऊन निर्यातक में दक्षिण अफ्रीका आता है। क्या बाबू, सबसे प्रथम स्थान पे ऊन निर्यातक में हमारा ऑस्ट्रेलिया है और दूसरे नंबर पे हमारा क्या आता है, आप बताना, दक्षिण अफ्रीका आता है, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, यहाँ से जीके पूछे जाते हैं, ठीक है। यही जो टॉपिक है जहाँ से आपके एग्ज़ाम में जीके की भरमाल पड़ी रहती है, वहाँ से आपके एग्ज़ाम में जीके की क्वेश्चंस उठाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पेज पे नेक्स्ट देखते हैं। अभी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को ही पढ़ेंगे, बस आज के लेक्चर में हम लोग पूरे महाद्वीप को कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। देखिए इस महाद्वीप का प्रमुख मरुस्थल जो है गिब्सन है और विक्टोरिया है। क्या है, गिब्सन और विक्टोरिया। देखो बाबू मरुस्थल आप समझ रहे हैं, ठीक है, मरुस्थल। अब अगर नहीं कोई समझ में आए ना, कोई भी ऐसा चीज़ हो जो आपको समझ में नहीं आए, तो उसको आप दो पार्ट में तोड़ने का कोशिश करना। अगर आप स्टूडेंट्स क्या, अगर आप इसको, चलो अगर आप इसको मरु अलग करते हो और स्थल अलग करते हो, स्थल मतलब आप जान रहे हो, ठीक है, और मरु मतलब आप नहीं समझ रहे हैं, ठीक है, नहीं समझ रहे हैं। अगर नहीं समझ रहे हैं तो मुझे ऐसा उम्मीद है कि कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो समझ रहे हैं मरुस्थल क्या कहते हैं, ठीक है, मरु मरुस्थल किसे कहते हैं। तो मैं पहले आपके कमेंट का इंतज़ार करता हूँ, क्योंकि आप जब तक जवाब नहीं दोगे तब तक इसके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे। तो आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। तो जान जाओ कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का जो प्रमुख मरुस्थल है वह गिब्सन है। क्या है? गिब्सन और विक्टोरिया है। क्या? गिब्सन और विक्टोरिया। स्टूडेंट्स, मैं एक बातें बताना चाहूँगा कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। जो भी स्टूडेंट अगर इस लेक्चर को मिस कर रहे हैं या पूरे लेक्चर को नहीं देख रहे हैं तो वह अपने आप को धोखा दे रहे हैं, मुझे नहीं और ना ही अपने फैमिली को, ठीक है। तो देखो और देखने के साथ साथ ईमानदारी से पढ़ाई करो, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट लाइन है, ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख गेहूं उत्पादक जो प्रदेश है वह क्या है? वह है न्यू साउथ वेल्स एवं विक्टोरिया, ठीक है, न्यू साउथ वेल्स एवं विक्टोरिया है, ठीक है। तो नोट करते चलना मेरे भाई, आपसे मैं बार बार बोलता हूँ नोट करते चलना। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट चल रहा है हमारे जीके सेक्शन के लिए, आपके एग्जाम में जीके के प्रश्न यहीं से बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को the land of gold golden fleece कहते हैं, लैंड ऑफ कंगारू कहते हैं, प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। अब देखो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है उसके अनेकों नाम हैं, जैसे कि हमारे देश का जो हमारा भारत देश है इसका अनेकों नाम है, भारत है, इंडिया है, आर्यावर्त है। और स्टूडेंट्स जो दो या एक नाम बचे हैं आप मुझे कमेंट में बताना। वैसा ही हमारा जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इसका नाम क्या क्या चीज़ें हैं जो यहाँ देख लो बाबू। इसका जो नाम है क्या क्या है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को हम लोग the land of golden fleece कहते हैं, उसके बाद लैंड ऑफ कंगारू कहते हैं, उसके बाद प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं। किसको? ऑस्ट्रेलिया को। आपसे पूछ लिया जाएगा कि प्यासी भूमि का देश किसे कहा जाता है, तो आप नहीं जान रहे हैं तो नहीं कुछ लगाओगे। अगर जो जान रहे हैं वो आसानी से वन नंबर गेन कर लेंगे, और जो नहीं जानेंगे वह तो लड्डू लेकर आएंगे, ठीक है। तो सोच लो कि तुम्हें क्या चाहिए, एक नंबर लेना है कि सिर्फ लड्डू खाकर ही उसमें मस्त रहना है, ठीक है। तो फैसला आपके हाथ में है। अगर वन नंबर प्राप्त करके अपने CHS में पढ़ने पढ़ना पढ़ने का मन बनाए हो और पढ़ना चाहते हो तो मेहनत करो, और नहीं तो लड्डू लेने के लिए तैयार रहो।
ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। और नेक्स्ट हमारा दक्षिण अफ्रीका, सॉरी दक्षिण अफ्रीका नहीं, ऑस्ट्रेलिया हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। ऑस्ट्रेलिया के लिए मैं बता दूँ, आपके लिए इतना ही इम्पोर्टेंट पॉइंट्स मुझे ऐसा लगा कि आपके लेवल में इतना ही कुछ ऐसा है जो पूछा जा सकता है, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो ध्यानपूर्वक इस पॉइंट्स को नोट करेंगे और जो भी होगा इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो होगा, और एक जब हमारा Geography एंड होगा तो उसमें मिसलेनियस में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जो महाद्वीप है वह आता है अफ्रीका महाद्वीप। क्या आता है बाबू मेरे? अफ्रीका महाद्वीप आता है। तो अब इसको भी आप ध्यानपूर्वक देखेंगे, ध्यानपूर्वक समझेंगे, क्योंकि हर एक टॉपिक आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आपको चाहिए सिलेक्शन चाहिए। क्या चाहिए बाबू? सिलेक्शन चाहिए। चलो देखो, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप अफ्रीका है, जो कि जिब्राल्टर जल संधि द्वारा यूरोप से पृथक होता है। इसके पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर। इसे कॉन्टिनेंट ऑफ कंट्रास्ट भी कहा जाता है, यानी कि कॉन्टिनेंट ऑफ या जो है कंट्रास्ट, इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं हम आपको बता देते हैं। तो नोट करो, इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, इसको किसको, आफ्री जो है हमारा कॉन्टिनेंट ऑफ कंट्रास्ट को, ठीक है। तो देखो, Africa is the second largest continent in the world which is a separated from Europe by the by the इसके बाद लिखा है यहाँ पे, हाँ चलिए यहाँ पे स्टा क्या लिखा है यहाँ पे, स्ट्राइड ऑफ गिब्राल्टर, ठीक है। To it its sorry east is the Indian Ocean and to the west is the Atlantic Ocean. It is also called the continent of contrast, ठीक है, क्या कॉन्ट्रास्ट, ठीक है। चलो आओ नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं, आप समझते चलना। यह वन लाइनर है और इसमें कुछ ऐसा समझाने का नहीं है, यह पूरा का पूरा ही फैक्ट्स है, आपको सिर्फ इसे सम, समझना है और याद करना है, ठीक है, लर्न करना है, ठीक है। देखिए, अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिससे होकर विषुवत वृत्त, कर्क वृत्त एवं मकर वृत्त गुजरता है। यानी कि आपको बता दें तीनों के तीनों रेखाएं हमारे अफ्रीका महाद्वीप से गुजरते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारे जो तीनों रेखाएं हैं वह किस महाद्वीप से होकर गुजरते हैं, तो आपको लगाना है अफ्रीका। क्या आपको बताना है? अफ्रीका महाद्वीप है। क्या है हमारा? अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Africa is is the only continent through which the equator, the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn pass. ठीक है, समझ रहे हैं, यह पूरा का पूरा फैक्ट्स है, वन लाइनर क्वेश्चंस है, इसे नोट कीजिए। इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि हम आपको समझाएं और एक्सप्लेन करें। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट हमारा क्या बोल रहा है। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से होकर विषुवत रेखा गुजरती है। ठीक है, यानी कि यहाँ से आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है कि अफ्रीका का जो सबसे बड़ा झील है वह विक्टोरिया है, जो कि इसी विक्टोरिया झील से होकर हमारे विषुवत रेखा गुजरती है और इससे विश्व की सबसे लंबी नदी नील निकलती है, जो कि सहारा रेगिस्तान से होते हुए भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। किससे होकर? अफ्रीका से होकर। ठीक है, इससे होकर सबसे लंबी नदी नील जो है वह निकलती है और सहारा रेगिस्तान होते हुए भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। और इसके साथ ही साथ यह जो पूरा का पूरा पॉइंट है जो आपके लिए वी वी आई है, ठीक है, इसे नोट कर लेना। ठीक है, वहीं यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है सेम टू सेम करके। The equator passes through Victoria, Africa's largest lake and the world's longest river the Nile follow through the Sahara desert into, क्या है, इनटू द, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मेडिटेरेनियन सी। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है। नेक्स्ट है कि अफ्रीका की कांगो नदी विषुवत रेखा को और लिम, लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, आपसे पूछ लिया जाएगा कि कौन अफ्रीका की वह कौन सी नदी है जो आ, मकर रेखा को दो बार काटती है, तो वहाँ पे अगर ऑप्शन में दोनों दिया रहे तो दोनों ए और बी करके लगाना, नहीं तो कांगो नदी दिया रहे तो कांगो को लगा देना, तो लिम्पापो दिया रहे तो लिम्पापो को भी लगा सकते हो। ठीक है, क्योंकि यह दोनों नदी जो है जो अफ्रीका महाद्वीप में है वह विषुवत रेखा को और सॉरी सॉरी एक मिनट एक मिनट देखिए अफ्रीका का जो कांगो नदी है वह विषुवत रेखा को दो बार काटती है और लिप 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 लिपोम्बो जो है वह मकर रेखा को काटती है, क्योंकि दोनों जो नदी हैं अलग अलग रेखाओं को काटती है। सॉरी मैं मिस कर गया, तो आप समझ लो। ठीक है, और मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, जो नोट करना चाह रहे हैं वो नोट करते चलें। ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट है कि अफ्रीका का ट्रांसवाला क्षेत्र जेब्रा और जिराफ जानवरों के लिए विश्व विख्यात है, ठीक है। क्या है? विश्व विख्यात है। कौन? ट्रांसवाला जो क्षेत्र है वह जेब्रा और जिराफ जानवरों के लिए विश्वविख्यात है, ठीक है। तो और नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। इसके साथ ही साथ मैं बता दूं कि अफ्रीका का एक जगह है जिसका नाम है कलहारी, कलहारी मरुस्थल, जो कि शुतुरमुर्ग चिड़िया वहाँ पे मिलती है, ठीक है। शुतुरमुर्ग चिड़िया वहाँ पे मिलती है। चलिए आइए इस पॉइंट को देखते हैं और डिस्कस करते हैं, ठीक है। अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान सवाना और शीतोष्ण घास के मैदान वेल्ड कहलाते हैं। देखो अफ्रीका में जो उष्ण घास जहाँ पे उपजाऊ होते हैं, जो स्थल पे उष्ण घास की उष्ण घासें दिखाई देती है और वहाँ पे अधिकतर मात्रा में हमारे उष्ण घासें होते हैं, उस मैदान को वहाँ के लोग सवाना कहते हैं। क्या कहते हैं? सवाना कहते हैं। और इसके साथ ही साथ अगर शीतोष्ण घास अगर उपजाऊ लगे कहीं किसी मैदान में, कहीं क्षेत्र में, तो उसको वो लोग वेल्ड कहते हैं। कौन? अफ्रीका वासी वेल्ड कहते हैं, ठीक है। चलिए, उत्पादन की दृष्टि से अफ्रीका में किम्बरले खान और क्षेत्रफल की दृष्टि से ओरापा विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान है। क्या है? हीरे की सबसे बड़ी खान है वो, ठीक है। चलो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। चलो देखो, दक्षिण अफ्रीका विश्व में विश्व के 90 परसेंट क्रोमियम का उत्पादन करता है। यह आपके लिए क्या है? यह आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वी भी आई है, इसे नोट कर लो, ठीक है, इसे नोट कर लो, आपको फायदा रहेगा। क्या है? South Africa product products 90 percent of the world's chromium, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आपको मेरा कंटेंट जो है दोनों लैंग्वेज में मिल रहा है, ठीक है। और मैं सोच रहा हूँ कि अगर आप चाहेंगे तो, अगर आप कमेंट करते हैं तो एक दिन हम हिंदी की क्लासेस, सॉरी हिस्ट्री की क्लासेस ला देंगे और एक दिन हम आपको Geography की क्लासेस को ला देंगे। तो आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके बता देना, तो ताकि मैं जल्द से जल्द शुरू कर सकूँ, ठीक है। और जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको मेरे ऊपर ट्रस्ट रखो, आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है, और मैं पूरे तरीके से अच्छे से कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे बच्चे जो हैं, मेरे जितने भी सारे स्टूडेंट्स हैं, वह अच्छी से और ईमानदारी से पढ़ें और सिलेक्शन लेकर आएँ, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट चलते नेक्स्ट देखते हैं। अफ्रीका में सर्वाधिक जैतून उत्पादित करने वाला देश ट्यूनीसिया है और सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला देश जो है वह कीनिया है। ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वीवीआई पॉइंट है, ठीक है, वीवीआई पॉइंट है, लिख लो सभी के सभी, क्योंकि अफ्रीका का सर्वाधिक जो उत्पादन होता है जैतून का वह कौन करता है? ट्यूनीसियम, ट्यूनीसिया करता, करता है। और चाय उत्पादित करने वाला, सबसे अधिक चाय उत्पादित करने वाला जो है वह है बाबू क्या है, वह जो है कीनिया है। कौन है? कीनिया देश है, ठीक है। तो नोट करते चलो, देखो इंग्लिश में भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मैं दोनों लैंग्वेज में पढ़ने पढ़ने लगा तो मेरे भाई टाइम की बहुत ज़्यादा किल्लत होगी, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका के छः देश हैं, ठीक है, जिसको अंगोला, बोत्सवाना और मोजाम्बिक और तंजानिया और जिम जाम्बिया और जिम्बाब्वे को फ्रंट स्टेटस कहा जाता है। दक्षिण अफ्रीका में छः ऐसे देश हैं जिसका नाम है अंगोला, ठीक है, बोत्सवाना और मोजाम्बिक, तंजानिया और जाम्बिया, क्या है, जाम्बिया और जिम्बाब्वे। ये छः देश जो हैं इसको हम लोग क्या, क्या कहते हैं, वहाँ के फ्रंट ला, फ्रंट लाइन स्टेटस इस छः को कहा जाता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जा, जाए कि दक्षिण अफ्रीका के कितने ऐसे जो देश हैं जिसको फ्रंट लाइन स्टेटस कहा जाता है, उसमें ऑप्शन दिया रहा है सेवन सिक्स एट फाइव, आप किसको मारोगे? अगर जान रहे होंगे तभी ना। या आपसे पूछ लिया जाए, और अनेकों तरीके से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। और अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो मैं पूरा उम्मीद रखता हूं कि मैं आपको हर एक तरीके से तैयार करके भेजूंगा ताकि आप कुछ अच्छा और बेहतर करके आएँ। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट हमारा यह अफ्रीका का लास्ट स्लाइड है, इसके बाद हम लोग उत्तरी अमेरिका के बारे में देखेंगे। चलिए, अफ्रीका में सीसा नामक पौधे, ठीक है, से जूट पैदा होता है। क्या होता है? जूट पैदा होता है, यानी कि जूट निकलता है, ठीक है। इसे भी नोट कर लेंगे क्योंकि यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसको नोट करना आप नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद अफ्रीका ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिनमें से कर्क व मकर दोनों रेखाएं गुजरती है, ठीक है।
ठीक है। और थोड़ा सा नील नदी के बारे में और बता दें हम कि यह जो नील नदी है इसका उद्गम स्थान जो है विक्टोरिया झील है, जैसे कि आपको मालूम है। और अस्वाना बांध जो है नील नदी पर ही बन गया। क्या, कौन बांध? अस्वाना, ठीक है, अस्वाना। थोड़ा सा बांध से रिलेटेड आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे तो नोट कर लो यह बातें। अस्वाना बांध, ठीक है, अस्वाना बांध जो है वह नील नदी पे स्थित है। तो थोड़ा सा आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जा रहा है क्योंकि यह नील नदी इम्पोर्टेंट है। आपसे पूछ लिया जाएगा कि नील नदी कहाँ बह, किस महाद्वीप से होकर गुजरती है, बहती है, तो आप बता देना अफ्रीका महाद्वीप से, ठीक है। इतनी सारे पॉइंट्स को आप ज़रूर नोट करेंगे। तो आगे हम बता दें आपको और कुछ ऐसे पॉइंट्स है जो नील नदी पर बसा सबसे बड़ा जो शहर है काहिरा है। क्या है? नील नदी पे जो सबसे बड़ा बसा जो शहर है वह क्या है? काहिरा है। मैं जितने भी पॉइंट्स बता रहा हूँ आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप याद रखना, ठीक है। और अफ्रीका में सबसे अधिक चाय उत्पादित करने वाला देश जो है वह कीनिया है, जो कि आपको मैं बता चुका हूँ। और दक्षिण अफ्रीका का न्यायिक राजधानी जो है ब्लूमफोंटेन है, ठीक है। यह सारे पॉइंट्स को नोट्स कर लो। और चलो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट जो है क्या नेक्स्ट कॉन्टिनेंट है, यानी कि जो नेक्स्ट महाद्वीप है वह हमारा है उत्तरी, क्या है, उत्तरी अमेरिका है। क्या है? उत्तरी अमेरिका है, जो कि यहाँ पे हम थोड़ा सा आपको दिखा दें तो फिर हम चलते हैं अपने स्लाइड पे, ठीक है। देख लो यहाँ पे, चलो उत्तरी अमेरिका यानी कि नॉर्थ अमेरिका यहाँ पे है, इसको हम लोग पढ़ेंगे अब। उसके बाद हम पढ़ेंगे साउथ अमेरिका, उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग अटलांटिक को पढ़ेंगे। चलो यहाँ से हाँ अटलांटिका को पढ़ेंगे, अंटार्कटिका को, सॉरी अटलांटिक नहीं, अंटार्कटिका को पढ़ेंगे। और ऑस्ट्रेलिया हमारा कंप्लीट हो गया, एशिया कंप्लीट हो गया, यूरोप कंप्लीट हो गया, अफ्रीका भी कंप्लीट हो गया, यानी कि चार कंप्लीट हो चुकी हैं, तीन और हमारे बचे हैं। तो इस तीन को भी कंप्लीट करके आज की क्लासेस को हम लोग the end कर देंगे। आज का हमारा जो चैप्टर है वह यहीं पे समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ हम लोग आ गए और इसे भी हम लोग एक एक करके यहाँ पे ख़त्मा कर देते हैं, ठीक है, ठीक है, ख़त्म कर देते हैं। हम देख लेते हैं कुछ ऐसा पॉइंट तो नहीं बचा है। चलिए नहीं बचा है। चलिए देखिए उत्तरी अमेरिका, इससे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका। उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा बड़ा महाद्वीप है। उत्तरी अमेरिका, मध्य अमेरिका एवं कैरेबियन सागरीय क्षेत्र में कुल उनतीस देश हैं। क्या? कुल उनतीस देश हैं, अतः इसे नई दुनिया भी कहा जाता है।
अब बाबू सुनो ध्यान से, North America is the third largest continent in the world. There are a total of 29 countries in North America, Central America and the Siberian Sea. So it also so it also called New क्या क्या है न्यू जीलैंड, ठीक है, सॉरी न्यूजीलैंड, ठीक है, न्यू दुनिया न्यूजीलैंड, ठीक है। तो थोड़ा सा ऐसा हो सकता है कि मुझे यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है, लेकिन मैं इसे देखकर सही कर लूँगा। आप अगर आपको कुछ ऐसा गलत लगे, यहाँ पे न्यूजीलैंड लिखा गया है तो आप सुधार लेना, नहीं तो मैं बता दूंगा, ठीक है। देखो यह उत्तरी अमेरिका है, यह तीसरा बड़ा महाद्वीप है हमारा, और यह जो है इसमें मध्य अमेरिका अमेरिका और मध्य अमेरिका और कैरिबियन सागरीय क्षेत्र में कुल उनतीस देश हैं, और इसके साथ ही साथ इसे नई दुनिया भी कहा जाता है, ठीक है, न्यू, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट पे, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि उत्तरी अमेरिका का नाम अमेरिगो वेस्पुसी नामक साहसी यात्री के नाम पर अमेरिका पड़ा, ठीक है। उत्तरी अमेरिका का उच्चतम पर्वत शिखर माउंट मैकिनले है, ठीक है, अलास्का में है यह। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीवीआई लिख लो, ठीक है, वीवीआई है में है। यह एक सक्रिय ज्वालामुखी भी है, ठीक है, यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है। कौन है अमेरिका का उच्चतम पर्वत शिखर? माउंट मैकिनले, ठीक है, मैकिनले, ठीक है, किसका? उत्तरी अमेरिका का, जो कि अलास्का में है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है? नेक्स्ट है कि उत्तरी अमेरिका जो है, उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान को प्रेयरी कहते हैं। जैसे कि आपको मालूम था कि अफ्रीका था, उसमें शीतोष्ण घास के मैदान को वो लोग वर्ल्ड वर्ल्ड कहते थे। क्या कहते थे आपको? वेड कहते थे, ठीक है, वेड कहते थे। और वैसा ही जो है कि इसको देखो, हर जगह की जो चीज़ें हैं उस वहाँ की अलग अलग हैं। तो वैसे ही उत्तरी अमेरिका में उसको वेट ना कह के ये लोग प्रेयरी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रेयरी कहते हैं। द The temperated grassland of North American are called prairies, ठीक है। कनाडा विश्व में सर्वाधिक कागज़ उत्पादित करने वाला देश है कनाडा, जो कि उत्तरी अमेरिका के अंदर आता है, ठीक है। इसे नोट करते चलो, वन लाइनर है, इसमें कुछ भी एक्सप्लेन करने की बातें नहीं आ रही है, मैं फटाफट करके अपने क्लासेस को कंप्लीट करता हूँ, ठीक है। देखिए, उत्तरी अमेरिका में कनाडा यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक देश है, विश्व में इसका दूसरा स्थान है। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अभी तक मुझे कमेंट नहीं किया कल के लेक्चर में कि आयात और निर्यात किसे कहते हैं। ज़रा जल्दी करने का कोशिश करो, कमेंट करो, बताओ मुझे जो भी बातें मैं पूछ रहा हूँ उसको, ठीक है। क्यूबा द्वीप द्वीप को गन्ने का प्रमुख उत्पादक होने के कारण इसे चीनी का कटोरा भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि वह कौन सा ऐसा देश है, यह स्टैटिक जीके में पूछा जा सकता है, वह कौन सा ऐसा देश है जो जिसे हम लोग चीनी का कटोरा कहते हैं, वह है क्यूबा है। क्यूबा द्वीप है जिसे हम लोग चीनी का कटोरा कहते हैं, ठीक है। चलो, उसके बाद हमारा ऐसा उम्मीद है कि आपके लिए शायद इतना ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है किससे रिलेटेड, उत्तरी अमेरिका से, ठीक है। उत्तरी अमेरिका से रिलेटेड इतना ही आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो है आपके लिए निकल कर आ रहा है। और अगर कुछ ऐसा जो है छूट रहा होगा तो हम मिसलेनियस में करके कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन आपके लिए जितना इम्पोर्टेंट है मैं अभी दे चुका हूँ, ठीक है। और इससे अगर ज़्यादा जानेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे ज़्यादा जानने की कुछ ज़रूरी नहीं है। और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आप अगर खुद से कोशिश करना चाहते हैं तो देख लेना कहीं से उठा करके उत्तरी अमेरिका के बारे में या पूरा जो टोटल के टोटल सात हमारे कॉन्टिनेंट्स हैं इसके बारे में, ठीक है। लेकिन मुझे जितना लग रहा है मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। चलो अब देखते हैं अटलांटिका के बारे में। क्या देखते हैं अटलांटिका को देख करके, और लास्ट में हम लोग दक्षिण अमेरिका को देखकर कंप्लीट कर देंगे। अटलांटिका को हम देखते हैं, ठीक है। यह जो है अटलांटिका महाद्वीप जो है, महाद्वीप विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है। यह पांचवा नंबर पे है। यह दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। यह वैज्ञानिकों को पृथ्वी के बारे में जानकारी देने के अनोखे अवसर प्रदान करता है, इसलिए प्रदान करता है इसलिए इसे वैज्ञानिक के समर समर्पित महाद्वीप कहते हैं। अब आपसे पूछ लिया जाए कि वैज्ञानिक के समर्पित महाद्वीप किसे कहते हैं, तो अगर जान रहे हैं तो आप तो वन नंबर प्राप्त करेंगे, नहीं तो आप खो कर आएंगे उसे। तो ऐसा ही आप नोट करते चलें, आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। थोड़ी सी मेरी तबीयत ठीक नहीं होने के कारण आवाज़ चेंज है, ठीक है। देखो, अंटार्कटिका का अंठानवे परसेंट भाग सादा बर्फ से ढका रहता है। पूर्णतः हिमा क्या है, सॉरी, चलिए, पुनः हिमाच्छादित रहने के कारण इसे श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। आपसे पूछ लिया जाएगा कि श्वेत महाद्वीप किसे कहते हैं, तो आप लगाना अंटार्कटिका को, क्योंकि यह हमेशा बर्फ़ से ढका रहता है। इसका दो परसेंट ही जो भाग है वह दिखाई देता है, नहीं तो 98 परसेंट जो भाग है वह ढका दिखाई देता है। यह पूर्णतः हिमाच्छादित रहता है, जिसके कारण हम लोग इसे श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं, ठीक है, श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं इसको। तो आज हमारा आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अंटार्कटिका से जितने भी इम्पोर्टेंट है। ज़्यादा डीप नहीं दे रहे हैं आपको, ज़्यादा डीप नहीं बता रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा डीप आपसे पूछा भी नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका जो लेवल है वो उसी के इर्द गिर्द आपसे पूछने का कोशिश किया जाएगा, ठीक है। देखिए, शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप को अलग-अलग आकार होने के कारण इसे गतिशील महाद्वीप भी कहते हैं। देखो, इसका भी कुछ जलवा अलग ही है अंटार्कटिका का। इसमें शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप को अलग-अलग आकार होने के कारण इसे गतिशील महाद्वीप भी कहते हैं। अगर शीत ऋतु आ जाती है महाद्वीप अंटार्कटिका महाद्वीप में, तो इसका जो है आकार चेंज हो जाता है, सॉरी, इसका आकार चेंज हो जाता है और यह कोई और आकार धारण कर लेता है। तो इसको गतिशील भी कहते हैं, क्योंकि यह अपने मौसम के हिसाब से अपने आप को गतिमान रखता है। तो यह अपने आप को गतिमान रखता है, तो यह एक गतिशील द्वीप भी कहलाएगा। इसके साथ ही साथ आपने पीछा देखा था कि इसे हम लोग श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं और इसको आप एक नाम और जान गए कि इसे गतिशील महाद्वीप भी कहते हैं। तो इतने पॉइंट आप नोट कर लेंगे, आपके लिए इम्पोर्टेंट है। देखिए, क्वीन मोड पर्वत श्रेणी किस महाद्वीप को दो बराबर भागों में काटती है? अब देखो, थोड़ा सा यहाँ पे हम आपको बता दें किस नहीं होगा, हम बताते हैं, एक मिनट रुक जाइए। चलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे किस नहीं होगा, यहाँ पे होगा इस, ठीक है, सॉरी, यहाँ पे आप नोट कर लो इस, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं, देखो यह जो क्वीन मोड पर्वत है, पर्वत श्रेणी है, अंटार्कटिका महाद्वीप को, यानी कि इस तो अंटार्कटिका महाद्वीप को दो बराबर भागों में बांटती है। यहाँ की सर्वोच्चम चोटी जो है विंसान मासिक है। क्या है? विंसान मासिक है। तो इतना ही है अंटार्कटिका से रिलेटेड इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। तो आप अगर कहीं और से पढ़ना चाहते हैं, इससे ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप देख सकते हो, उसमें हम आपको रोक नहीं लगा रहे हैं। तो देखकर मुझे जितना लगा आपके लिए लेकर आया हूँ आपके लेवल के लिए, ठीक है।
उसके बाद हम देखते हैं दक्षिण अमेरिका जो है, ये दक्षिण अमेरिका यानी कि साउथ अमेरिका जो महाद्वीप है, कॉन्टिनेंट है, इसके बारे में। प्रशांत और अटलांटिक महासागर के बीच अवस्थित यह महाद्वीप पनामा जलसंधि द्वारा उत्तरी अमेरिका से मिला हुआ है। इस महाद्वीप के दक्षिण भाग में टेरा डेल, ठीक है, फ्यूगो के नामक, फ्यूगो को नामक द्वीप है, जो कि मुख्य भूमि से, थोड़ा सा ऊपर करते हैं, मुख्य भूमि से मैगलन जल संधि के द्वारा अलग होता है, ठीक है, मैगलन जल संधि के द्वारा अलग होता है। इसका दक्षिणतम जो सिरा है हॉर्न आंतरीप है। क्या है? दक्षिणतम सिरा जो है हॉर्न आंतरीप है। तो इसमें मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कुछ समझाने का है, वन लाइनर है, आप नोट कर लो और इसे अच्छे से देख लेना और याद कर लेना, ठीक है। इंग्लिश वाले यहाँ से स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, ये स्क्रीनशॉट ले लो। Located between the Pacific and the Atlantic Ocean is the continent is the content यहाँ पे sorry connected to North America by the Estero Panama in the southern part of the continent is the Island Iceland to tidal functio which the separated from the, यहाँ पे जो है आप नोट कर लो, और southern hemisphere tips in the Horn Iceland, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कि आपके लिए कुछ ऐसा और पॉइंट्स है जो मैं बताना चाहूँगा, लेकिन अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं उसको दक्षिण अमेरिका से रिलेटेड, लेकिन मेरे ख्याल से आप इतना ही रहने दो, और जो भी बचे बचा हुआ जो भी है वह हम आपको कहाँ कब बता देंगे, एमसीक्यू फॉर्म में जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ पे हम कंप्लीट करा देंगे, वहाँ से आपका पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि जितने भी टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपका लग रहा है कि हाँ छूट रहा है, तो उसके लिए टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आप ध्यानपूर्वक से पढ़ो और हम कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। कब? एमसीक्यू फॉर्म में जब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे तो, ठीक है। एशिया हमारा कंप्लीट हो गया, एशिया कंप्लीट हो गया, अफ्रीका कंप्लीट हो गया, और एशिया के साथ अफ्रीका और यूरोप भी हो गया, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, यानी कि सेवन पूरा टोटल के टोटल हमारा कंप्लीट हो रहा है। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम लोग इसी को कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो भी चैप्टर है हम आपको लेकर आएंगे कल की क्लासेस में, और लगभग मुझे ऐसा उम्मीद है कि हम लोग होली से पहले अपने जीके व Geography को कंप्लीट कर दें। और सॉरी सॉरी मेरे दोस्त, होली नहीं दीपावली से पहले हम लोग पूरे अपने जीके में Geography को कंप्लीट कर दें और उसके बाद हम लोग हिस्ट्री को स्टार्ट कर दें, या जो भी आप बोलेंगे हिस्ट्री या इकोनॉ जो भी है हमारा पॉलिटिकल साइंस जो भी आप बोलोगे उसको हम स्टार्ट करके कंप्लीट करेंगे। जीके सेक्शन को हम लोग चाहते हैं कि अक्टूबर या अक्टूबर चल रहा है, अक्टूबर के लास्ट मंथ तक हम कंप्लीट करते हैं। तो थैंक यू बच्चों, ऐसा ही मन लगा कर पढ़ते रहें और जो भी है वह नोट करें, और लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त में भी शेयर कर दें ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो थैंक यू बच्चों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, कुछ ऐसा ही कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप मन लगाकर पढ़ते रहें, ऐसा ही मुस्कुराते रहें। जय हिंद, बाय बाय।